आज आम हमारे पाप्रिपुस्तप की नई कवितर दिने जाये में जिसका नाम है अगुनिवर्थ हरिवाउश्टार बच्चंजी दिखित इस कविता को आज आम उपड़ने जाये हरिवाउश्टार बच्चंजी का जन उत्तर प्रदेश के इलाबात चिलेने हुआ उन्होंने पिश्व विद्याले में प्राध्यपक की नोवलिगी और इसके बाद वो भार्टिय विदेशी से वागे लिए चले गये दे इन्होंने अपनी कविताओं में व्यक्ति के जीवन की वेदना तका राज्टिय चेदना और इनके जीवन दर्शन हमें तव्यों में मिल दे हैं इन्होंने अपने रजनाओं में राज़ेती जीवन के ढों तका सामाजिक विशंता जो है उसके बारे में उन्होंने ब्यंक किया हुआ। इन्हें साहित्य अकादमिर उरसकार, सोवियर भूनि नहरु उरसकार तका सरस्वति उरसकार से संभाई किया। इस अभीमत कभिता में कभी ने यही बताया है कि मनुष्ट का जीवन संकर्षा से भरव हुआ। या कि इस संसार में अगर हमें जीना है तो हमें अन्हें परनी स्थितियों का अस्राँ ना करना पड़ेगा, उससे जूजना पड़ेगा। इस जीवन को जीते समय जूसते समय के समस्थाँ से हमें किस प्रकार से सावधानिया बरत दी चाहिए और अपने लक्ष तब किस तरह से पहुचना चाहिए। यही बार हमें अरिवन्चा बच्चन जी अगनिपर्थ इसकविदा में दीवी है। जलबच्च पर देने हम हम हमारे अगनिपर्थ इसकविदा को, इसकविदा का पहला काप्रांच इस तरह से हैं। अगनिपर्थ, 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 रुक्ष वो भने, खडे, वो भने, वो खडे, एक पत्र चाह भी मांगमत, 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 अगनिपर्थ, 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 यहां पर अगनिपर्थ का अर्थ अधी है, कट्न कभिनाइन से मरावा जीवन कर दिए अग्रिपत्त का पत्रिम तो कभी नहीं है बताया कि यह मुश्व तुमारा जीवन यह संधर्श से प्रववा गे समस्दाउस प्रवगा इसीविए उस संधर्श में रास्ति पर छलते समय तुम्हे बड़े बरुक्ष की उस राह में मिलेगी लेकिन उस बरुक्षों की एक पती पर च्शया नहीं करनी है बच्चों यहांपर उन्होंनी रुक्ष की चाया यहीं बसकता कभी हमें यही बताना चाहते हैं कि यह चाया यहीं सुक सुबिदाएं हैं कुछ लोग हमारे देय पर चलते समय हमारे देय पर हमें प्रुकारटे पैदा करने के लिए कि ऐसे सुक्सुमों विक्षों के एक परते की शाया हैं को हमें लेनी नहीं है उसमेह कहारा जाता है क्योंकि बट्चों अगर हमनें ऐसे सुमों की अगर च्षाया लिन, और सुमिनाय के सुक्सुमों तो हमारे धेयया पर हमें चलने के लिए हम कम पढ़ जाएगे, कम जोर पढ़ जाएगे and की सुभू की आदर पढ़ जाएगे अब इसलिए कवेएं प्रा पदेदेएं कि एक पत्रण छाहग अभी मांग माँदो हमें अपनी दिये अपर चलते रहना चाहिए, लड़ते रहना चाहिए और संवर्श अपर पर राप्त करना है तो इसलिए यहाँ पर परमुच्टा बच्चन जो भी रही प्रेक्टा दे रहने हैं कि ऐसे जीवर्णी चलते समय करिनायों दे रास्त में तुम्हें ऐसे कई रुक्षत यादि सहारा देने वारे रोग मिलेंगे तेकि उनकी सहायता तुम्हें बिप्र देने नहीं है तो कि शुक सुबिदाओं में अगर हम बुलच जएंगे तो हम हमारे धर दर अभी ही पहुच नहींगे क्यों कम जोर बढ़ जाएंगे हमें आदत कर जाएंगे उन सुपों की उन सुबिदाओं की और दूस्णों की सहारा लेने की और इससे लिए हमें किसी की प्रकात्य सहारे की लस्तों सुझिदाओं को बेखुण लेना नहीं है। यही कुछ हमें इस पहले को अग्मिय काता है। इसका आप दूसरा पॉल है। तू न कते गात अभी। तू न मिल गात अभी। तू मुड़े गात अभी। कर्षपत, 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 अग्मिय पर्द, अग्मिय पर्द, अग्मिय पर्द, अग्मिय पर्द, अग्मिय पर्द, अच्छा। यही कहते हैं अभी। जीवन में संकर्शुरे रास्तिपत को अग्मित है। प्राक्त करने के लिए चल पढ़ना ये मुश्व। लेकिन एक धार में रख और उस राह पर चलने से पहले, कटीमता से भरे हुए रास्ते पर चलने से पहले तुझे पहले शपत करने होगी वो इस बात की कि तू बिल्गुल न ठकेगा, न रुखेगा और नाम कभी मुढ कर देलेगा, वो इसलिए कि बच्चो एक बार अगर हम ठक कर रुख गए तो हम उसी तरह से सुख सुख विदाओं में पढ़ जाते हैं, और मुढ कर अगर हमने अपने जीवन को देखा तो हमें हमारी गल्तिया और हमारी समस्या ही दिखाए देगी जो हमें आगे बढ़ने के कमुख बढ़ देए तो हमें कर देखा देल गल्तिया आगे, क्योंकि कंवकर समस्त्रे के कि हमने पीचे कि इतनी समस्त्रे पाल की है और हमारी जो द hell है जो रास्ता है हमारे मंजी को पानी का, वो हमें दूर दिखाई देता रहेगा, इसी लिए हमारा मन और हमारी जो शक्ती है, वो कमजोर न पड़े, इसी लिए हर्मुच्रा पच्छे जिनेता है, इत्मों न कभी रुपेगा न थमेगा, और ना नी मुड़कर कभी देगा, के पर हमारे दिमागों बहुत कम, लेकिन दूर के बहुत हमारे अंतगरों तक गहराई तक पहुँचा है, इसी लिए उनकी ही मुड़कर देखने पर, बस उन दूरों के ही हमें बहुत यादा की है, और हमारा मन और फेल से, अपने मनजिल के और बढ़ने से, हमारे कदम पर अपने का प्रयास करता है, और यही तुभी नहीं चाहता है, और इसी लिएकों इत्ता है, कि ये मनश्व, तु अपने धैय पर, चल के समय, संभर्ष करते समय, तुझे बिल्कुर मूड़कर अपने जीवन को देखना नहीं है, तो यही शपर कुपने करने के लिए कहा है, अचो, आगे चाहता है, नोड़ अपने कपनाओं, अगला का अवाँश की सिरसे दाहा है, यह महान दुष्यरे, यह महान दुष्यरे, चल का मनुष्यरे, अशु श्री दलपसे, लपद, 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 लपद दल रहा है, अड़ रहा है, और ऐसी स्वंगंगर सबसे महान सबशें महाँ आपकताः, यहां पर हुराय ने बताया कि आश्रु श्वेद चान थattering यहां पर अरो श्वेद का अल्थ में पसीनाद श्वेद का आदो ने पसीनाद वन्हें आज़मीकेय चाहं नो तो इस तरह से जो ब्रुश्या आपने देय दप चलने के लिए अपने मंजीर को आसिल करने के लिए खुन से अपने खुन पसीने से लगपत होकर समस्याओं से जूज कर लड़ती हुए कर्मता के साथ गूता के साथ वो चल पड़ रहा है यही जीवन में सक्सिमा पडोलन माम दुश्य कवी निका रहा है। जो दुश्य अपने जीवन में इस तरह से अपना पुन पसीना भागर अपने मंजीर को आसिल करता है। उसके जीवन में वही प्रुष्य सक्सिर मामा नुदा है और बागी के लोगों को भी देखने के लिए मामा की मुदा है यही यहाँ पर परिवंश्रा रच्छी ने कहा है कि व्यक्ति को संभर्ष करते हुए अपने मंजिर को राप्त करता है कि बच्छो खुद अपने मुद्पसिलों को एककर जब अपने ध्रेय को हम असिर करते हैं प्राप्त करते हैं तो उसका आन्यंद कही अलग उटाए कि दुना उटाए कि कई सुखों से सुखुदाओं से तर दूसरों के साहिता से मिले हुए आन्यंद से कही बड़ा उटाए इसके जो अंक आपको मिलने हैं उसी में जो आँका आनन्द हुड़ा है वो आपको दूसरों के सहरा लेकर मिलने से कही चाला लेका है उसलिए नश्युमा करना सुखुदाओं किसान जब हमें खेदी में खून पसीना एक करता है और वो फसल निर्मान करता है इसलिए को उसे उस अनाज की कीमन पतावती ने तो यही हमें करना है हमारे द्री अप्राप्ती को हमें संघर्ष के साथ खून पसीना एक करके हमें उसे प्राप्त करना है हासिर करना है, उसी में कर्मनता हमें दिखाई देगी, उन लोगों को हमें दिखाना है, जो हमारी ताक्सते पर बागाय बन कर आते हैं, उन लोगों को हमारी कर्मनता है, दूरता है, उसे दिखाना है, हमें ताकत को दिखाना है, अब उसके लिए हमें करना है, संबर्ष करना ह और ऐसे महाल धुर्षवा हमें भी एक बात रहा है। परिवाँ शाय बच्चन जी ने इस कविता में से पूड़ी यही पर नदी है कि तू परिश्रम को कर्मटना के साथ अपने मंजिल पर चलो और अपने मंजिल को हसी करो तो बखुशी उमारे कई दुव्री हो जाएगी और किसी तरह से और हमें आशावार दिखाते हैं इनकी जो कविताई हैं हैं अपनुछा बच्चन जी की इसमें से हमें संभर्ष़ की दिखाई देता है जीवन की सत्य का दिखाई देती है अब ऐसे ही सत्य परिस्ति से उनों इसमें परिशुट करवाया है और सत्य जी जी है कि हम मनुष्य जिस मंजिल पर चलते हैं जो धेयर हम अपने मन में लगती है उस धेयर को प्राप्त करने के लिए अपने बल पर अपने ताकत पर हमें उसमें को आसिल करना रहे और अपने महाम दुष्य को गर बिताता है लोगों को भी हमारे प्राप्त के लिए अपने पर दिखाए और गर भोगा हमारे उत्पर देता है लिए ती पदों की जो कविटा है को इतनी हमारे मन में प्रेधना भख देती है और उसी प्रेधना को हमें आगे बढ़ाणा है अगने मत कविटा का स्वर संगर्श का है कविटा इस कत्यमों रहांपित करती है कि जीवन में इसंगर्श अपर इहारी है इसे बचनी की कोशिश करने बाले अपने लक्ष तक पद्रा की नहीं पहुच पाते हैं और इस तरह से हमें अपनी संगर्श की संगर्श से कभी इंडर्णा नहीं है और जो व्यक्ति इस तरह से अपना पुर्ण पसीना एकर अपनी मंजी को प्राप्त करता है वही कर्वट होता है और वह अपने धेयमी को पूरी तरह से प्राप्त कर आने पाली किसी की समस्राँ से रटने के लिए को प्राप्त करता नहीं हम भी डर बन जाता अब इन्हें यही बताया है कि मनुष्यका जीमन एक संगर्श की और बिना संगर्श की तो जीमन कोई नहीं सकता जैसे कि हम देखते हैं कि संसार में अगर हम इंटीकना है तो हमारा जीमन यादि इस संसार में सुख भी प्राप्त करना नहीं को बिना संगर्श से नहीं मिलता है तो जीना तो बहुत दूर की बात है इस सुभों को अगर आप चाहते हैं, तो बच्चो संधर्ष करना सीको, फून पसीना एक करके अपने मंजीर को हासिल करो, संधर्ष से करो, और अलिस संसार को, संसार में इस धक्ती पर जीने के लिए काबिलियत अपने अंगर, वो कर्मन का और आशादाई, वाता और आपके म अंगर आपके में पर जो यादि पर हुमारी हरिपणुष्रा गक्चिंटी अम्णी पर जविता यहां समात अभी है, तर्देमान पर जो बिए हैं